आज हम बात करने वाले हैं Zeel एंटरटेनमेंट की। तो हम इसके फाइनेंशियल नंबर डिस्कस करेंगे, क्यों ये स्टॉक दिसंबर 2021 से फॉल कर रहा है और क्यों ये यहाँ से एक अपसाइड दे रहा है, ये सारी बातें करेंगे। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। ओवरऑल अगर आप हमारे चैनल से पहले से जुड़े हैं तो एक महीने पहले हमने Zeel एंटरटेनमेंट की एनालिसिस की थी और हमने बोला था ये एक डिमांड जोन पे आ रहा है और यहाँ से अपसाइड आ सकता है स्टॉक में। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राइस अराउंड 173 रुपीज की थी और करंट प्राइस वहां से अराउंड 230 रुपीज का हाई मार चुकी है। ये डिमांड जोन कहाँ पे था, अगर मैं इसमें मार्क करके आपको दिखाऊं तो वो डिमांड जोन ये था। ये देखिए यहाँ से इसी डिमांड जोन से प्राइस आया था, इसमें जस्ट टच करके प्राइस ऊपर की ओर गया और अ-, अभी करंट प्राइस यहाँ पे एक सप्लाई जोन है, अगर मैं उसको भी मार्क कर लेता हूँ तो ये वो सप्लाई जोन है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं प्रॉफिट बुकिंग आ रही है क्योंकि ये एक सप्लाई जोन है। यहाँ back to back 1 2 3 candles supply zone के, तो अनटेस्टेड सप्लाई जहां पे भी होता है वहां से फॉल आता है। और ये देखिए यहाँ back to back 1 2 3 4 5 candles है और ये यहाँ से अपसाइड दे रहा है। तो आई होप ये एनालिसिस क्लियर है अभी तक की। आगे बढ़ने से पहले अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है और तो वीडियो को लाइक करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें मोटिवेशन होती रहे और वीडियो ऐसी एनालिसिस आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अब हम बात करते हैं पहले कि यहाँ से फॉल क्यों आ रहा है। जो इस, इस स्टॉक ने दिसंबर नवंबर के अराउंड ये टॉप मारा है, यहाँ से एक फॉल क्यों आ रहा है। अगर आप इसके फाइनेंशियल नंबर्स में जाएं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अ, ये है टाइम, अगर इसको नोट करें दिसंबर 2021 का। और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टॉक का जो मैक्स टॉप मतलब फाइनेंशियली रिजल्ट आया था वो दिसंबर के 2000 में 414 करोड़ का प्रॉफिट है। यहाँ अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो 299 करोड़ का है। और यहाँ से आप देख सकते हैं अगर आगे के क्वार्टर्स को देखें तो 182 करोड़ इससे कम हो गया, अ, 182 से 107 इसका आधा हो गया, यहाँ से इसका आधा हो गया, इसका आधा हो गया, फिर फिर से मतलब इस रेंज ही मेरा 1113 ऑलमोस्ट सेम है, फिर बहुत ही कम हो गया 24 करोड़ और फिर माइनस 196 चला गया। तो कंटिन्यूसली आप देख सकते हैं दिसंबर एक टॉप बन गया था फाइनेंशियल नंबर्स के हिसाब से और वो टेक्निकल हिसाब से भी एक टॉप बन गया और यहाँ से प्राइस आधा हो गया और वन जो 360 380 लेवल्स पे था वो फिर 170 180 लेवल्स पे आ गया। तो आप देख सकते हैं कि ये एक डायरेक्ट इंडिकेशन होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है फाइनेंशियल नंबर्स इस केस में। तो ऐसा कोई सरप्राइज नहीं है कि प्राइस नीचे आ रहा है तो कोई क्यों आ रहा है, कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछ सकता क्योंकि नंबर्स भी काफी गिर चुके हैं। अब यहाँ पे अगर आप टेक्निकली जानते हैं कि यहाँ से फॉल क्यों आया तो हम वापस इसके मंथली चार्ट पे चले जाते हैं। तो आप यहाँ पे अगर टॉप में देखें इस पॉइंट से फॉल आया, तो अगर मैं इसकी रिट्रेसमेंट निकालूं नीचे से तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रिट्रेसमेंट 50% जो लास्ट स्विंग है 50% के स्विंग पे आई है, यहाँ से ही प्राइस नीचे गिर रही है। तो ये सारा एक लिंक होता है कि फाइनेंशियल नंबर, देखिए ये जो मार्केट बढ़ाना गिराना ये सब इंस्टीट्यूट्स का काम होता है। तो यहाँ पर जो मेन ट्रेंड है वो यहाँ पे ब्रेक हो जाता है फरवरी में, वहाँ से ये प्राइस नीचे गिरी, उसका 50% रिट्रेसमेंट फिर से सेल किया गया है। तो ये सारा एक स्ट्रैटेजी होता है कि रिजल्ट्स इससे पहले बढ़ेंगे थोड़े और फिर फिर से गिरने लग जाएँगे। तो ये कहाँ तक बढ़ जाएगा, अगर समझ लीजिए यहाँ पे अच्छे रिजल्ट्स हो रहे तो थोड़ा और बढ़ने देते स्टॉक को, क्योंकि ओवरऑल इसकी ग्रोथ सब पहले से डिसाइडेड होती है, पहले से पता होता है इंस्टीट्यूट को कि अब इस सेक्टर, इस सेक्टर में ग्रोथ आने वाली है या इस सेक्टर में ग्रोथ नहीं आएगी। उसी हिसाब से आप, आप कोई भी एनालिसिस करें, फंडामेंटल करें या टेक्निकल करें, तो दोनों में आपको पता चल जाता है। ऑल्दो टेक्निकल आपको ज्यादा अच्छी इंफॉर्मेशन देता है क्योंकि ये नंबर्स दिसंबर तक अच्छे ही थे, बट आपको पता है कि ओवरऑल ये एक करेक्टिव साइकिल में है, तो यहाँ से फिर से फॉल आएगा, तो वो नंबर्स आपके अगले क्वार्टर में देखते रहेंगे। अब ये पॉइंट आपको क्लियर है। तो यहाँ पे अब आगे की बात करते हैं, हम आगे क्या पॉसिबिलिटीज हैं। तो ओवरऑल अगर हम वापस वीकली चार्ट में आए, यहाँ से एक अच्छा अपमूव आया है। अब हम इस पॉइंट को ट्रैक करते हैं क्योंकि हमें ओवरऑल लग रहा है कि ये एक बार फिर से फॉल करेगा, बट वो इमीडिएटली नहीं करे, मतलब कर सकता है या थोड़ा टाइम लगा के कर सकता है, तो हम देख, देखते हैं उसको। अब यहाँ से जो अपमूव है उसको हम ट्रैक करते हैं, तो यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग अपमूव आया है, अभी भी कोई फॉल सिग्नल नहीं है। तो हम इसको फिर से छोटे चार्ट में देखते हैं 4 आवर्स के। यहाँ पे हमें अभी भी इसमें करेक्शन बनता हुआ दिख रहा है और फिर उसके बाद एक और बार इस पॉइंट के ऊपर जा सकता है स्टॉक। यहाँ पे अगर मैं ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूँ तो ये रिसेंट ट्रेंड लाइन है स्टॉक की। तो ये ट्रेंड लाइन अगर समझ लीजिए यहाँ पे आप अपसाइड देखिए 1 2 3 4, 4 कैंडल्स में अप गया है, जबकि ये 4 कैंडल्स में प्राइस नीचे नहीं है इस पॉइंट के, विच मीन्स ये करेक्टिव स्ट्रक्चर ही बन रहा है, मे बी थोड़ा बढ़ सकता है, बट उसके बाद ये फिर से ऊपर ही जाने वाला है इस पॉइंट के, विच मीन्स ये बाइंग अपॉर्चुनिटी है मेरे हिसाब से। ये स्टॉप लॉस नहीं भी रखा क्योंकि ये कभी-कभी ऐसा होता है कि ये स्लो आ रहा है तो ऐसा ऐसा आता है और इस पॉइंट को निकाल सकता है स्लो करके, बट फिर, फिर से अपसाइड जाता है। तो आप स्टॉप लॉस इसको भी अगर रखेंगे तो ट्रेड से आपको निकाल देगा। इसलिए ऑलवेज बेस्ट टाइम होता है कि यहाँ पे एंट्री लेना, जो मैंने पहले के वीडियोस में बताया था कि डिमांड जोन या इस एरिया में जब मैंने इम्पल्स से जब यहाँ पे एक अपसाइड आ चुका था, एक ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई थी और यहाँ पे वापस एक डिमांड जोन में प्राइस आई थी, तो ये पॉइंट लो रिस्क एंट्रीज होते हैं। और अगर आप, जैसे मैंने लास्ट इसके बाद एक और वीडियो बनाया था जब ये ब्रेकआउट आया था इसमें यहाँ पे इस लेवल के उसके ऊपर ये देखिए आप करेक्टिव स्ट्रक्चर बनाया, तो ये भी बहुत अच्छी एंट्रीज होती हैं जस्ट ब्रेकआउट के बाद आपको मिल रही है। अब क्योंकि ये रजिस्ट ये सप्लाई एरिया के यहाँ पर है, तो अब इससे जितना दूर आ सके उतना आपको एंट्री लेना चाहिए कि इससे पास में नहीं लेना।
आपको इससे दूर एंट्री लेनी होती है। तो अभी जो चार्ट दिख रहा है उसमें हमें ये लग रहा है कि यहाँ पे करेक्टिव स्ट्रक्चर बनेगा, उसके बाद प्राइस फिर से ऊपर जाएगा। और अगर हम इसको आर्ली चार्ट में देखते हैं तो एक बार मैं इसके मैकडी को जूम करके बताता हूँ आपको। आप देख सकते हैं मैकडी में अभी एज ऑफ नाउ कोई डाइवर्जेंस नहीं है इस वेव और इस वेव में। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है यहाँ पे जो करेक्टिव स्ट्रक्चर बन रहा है उसके बाद फिर से एक बार ऊपर जाएगी प्राइस और उस प्राइस में डाइवर्जेंस आने लगेगा, तो वो लास्ट वेव होगी करंट, अ, मूव का। और उसके बाद क्या होता है, या तो रिवर्सल आ जाएगा या फिर करेक्टिव स्ट्रक्चर मिलेगा। अगर करेक्टिव स्ट्रक्चर मिला उसके बाद तो और कंटिन्यू कर सकता है, अगर रिवर्सल आता है तो पूरा रिवर्स हो जाएगा। तो वो, अ, मतलब अभी करंट जो मूव है शॉर्ट टर्म में उसमें अभी भी लग रहा है कि थोड़ा अपसाइड बचा है, और वो अपसाइड के बाद हमें डिसाइड करना है कि आगे प्राइस नीचे जाएगी या, अ, मतलब करेक्टिव स्ट्रक्चर बना के और ऊपर जाएगी, तो वो आगे के वीडियो का टॉपिक है। बट शॉर्ट टर्म जो हम कह सकते हैं ये एक, क्योंकि यहाँ पे जो होता है, यहाँ पे अगर समझ लीजिए इसको शार्पली अगर मैं ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ तो जो रिवर्सल के मूव्स होते हैं वो, वो मूव्स होते हैं कि वो काफी शार्प होते हैं। मतलब वो इस एरिया को जो लो है, जो स्विंग लो है, वो इतना टाइम पास नहीं करेंगे, वो एकदम शार्पली इसको ऐसे निकाल देंगे। अगर वैसा कुछ होता है तो ही ये मतलब समझ जाना कि ये रिवर्सल है। ये जो टाइम पास अभी कर रहा है, अगर इसके बाद कुछ ऐसा शार्प करके निकालता है तो समझ जाना हाँ ये एक सेलिंग का मूव है। बट अगर समझिए और टाइम ऐसे ऐसे पास करता है तो इसका ये मतलब ये और ऊपर जाएगा। अब ये पॉइंट क्लियर है, ये एनालिसिस आपको पसंद आई, कुछ नया आप सीख रहे हैं और कैसे रिजल्ट्स और प्राइस एक्शन हम देख के हम स्टॉक में इन्वेस्ट ले सकते हैं या एग्जिट ले सकते हैं, ये सारी बातें आपको अच्छी लग रही है। और लॉन्ग टर्म में हमने ऑलरेडी बताया है कि इसका लॉन्ग टर्म में हम टारगेट, ये जो ये पॉइंट है मिनिमम ये 400 के ऊपर जा सकता है, बट वो अभी जाएगा या इसके बाद एक फॉल आएगा उसके बाद जाएगा वो अभी हमें क्लियर नहीं है। मोस्टली हमें लग रहा है कि एक, अ, फॉल होगा, अ, फिर उसके बाद जाएगा, तो वो भी हम आगे अपडेट करेंगे। बट ओवरऑल उस, उसके से पहले आपको यहाँ पे जो फाइनेंशियल नंबर्स है, जैसे 196 का लॉस है, यहाँ पे अब नेक्स्ट नंबर बढ़ सकता है, प्रॉफिटेबल हो सकता है। जैसे इसका सोनी के साथ मर्जर है उसमें कुछ पॉजिटिव न्यूज आई या कुछ और कुछ पॉजिटिव आया तो फिर हम आगे के इसमें मतलब बढ़ने के टारगेट ज्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आई होप ये नंबर्स, ये प्राइस एक्शन आप कैसे मैच कर सकते हैं आप सीख रहे हैं। कोई डाउट है तो आप इसे कमेंट डाल सकते हैं। ये एनालिसिस आपको पसंद आ रही है वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.